हाई गाईज वेलकम बेक टो आवर चैनल ओनर्स इंगलिस आज हम एक एमेरिकन पोईट वोल्ट मीटमन के द्वारा लिखी गई एक पोईब वन सेल्फ आइसिंग करने जा रहे हैं यह जो पोईब है वो उन्होंने खुद को और हुमेलिटी को दोनों को ट्रुब्यूट की है और यह है जो पोईब है वो कुलेक्ट के गेती उनके 5th edition से 1871 में जो इनका masterpiece माना जाता है। इस पोईब में पोईट जो है वो खुद से शुरू करके सभी जो इस दुनिया में जो लोगतंतर है सभी जो लोगतंतर के लोग है उनके लिए कहना चाता है तो यह जो पोईब ह कि यहां बीना टाइम वेस्ट के पोईन को सुरू करते हैं one self I sing में खुद के लिए गा रहा हूं a simple separate person मैं एक simple separate मतलब सबसे अलग दलग रहने वाला person हूं मतलब मैं इस इनसान के लिए का रहा हूं जो सबसे अलग धलग रहता है यट अटर दवर्ड डेमोक्रेटिक दवर्ड इन मैस मतलब मैं एक वर्ड ही बोलूँगा जो डेमोक्रेशी को दिखाता है दवर्ड एन मैस मतलब यह कहना जाता है कि मैं एक वर्ड बोलूँगा लेकिन उस एक वर्ड में एक वैस्पी के लिए मैं पूर लोग तंतर के लिए बोल रहा हूं ओ फीजियोलोजी फ्रॉम टॉप टॉटोई आइसिंग मतलब एक मानव सरीर में सर से लेकर पैर तक मैं पूरे सरीर के लिए गा रहा हूं मतलब हर एक इंसान के लिए मैं गा रहा हूं नोट फीजियोकनॉमी अलोन नोर ब्रेन अलोन इस वर्दी फोर दे म्यूज मतलब जो पोईटरी का सेलिब्रेशन है वो के वल दिमाग और बोड़ी ही नहीं डिजर्व करती बलकि हमारा जो हर्ट है वो भी डिजर्व करता है I say the form complete the worthy or firm बलकि मैं तो कहता हूं कि पूरा सरीर ही उसे डिजर्व करता है the female equally with the male icing मतलब मैं आदमी के लिए पे का रहा हूं और एक औरत के लिए पे का रहा हूं मतलब male और female मेरे लिए equal है मैं दोनों के लिए का रहा हूं of life events in passion, pulse and power cheerful for freest action formed under the low divine the modern man I sing अब वो कह रहा है कि मैं life के passion के लिए, pulse के लिए, power के लिए, खुसी के लिए और जो freest form है किसी भी इंसान की मैं एक modern man के लिए गा रहा हूं means वो कहना चाहता है कि मैं बढ़ते हुए जनून, आधूनिक मानवता के जो passion है उसके लिए और बर्मान पे जितने कानून बनाए गए है, modern man के लिए, मैं सब के लिए गा रहा हूं और इसी के साथ हमारी जो ये poem है वो कतम होती है तो friends आज के वीडियो में बस इतना ही करेंगे, बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए topic के साथ